Hello friends, welcome to SkillBuzz. आप चाहे कॉलेज में हो, चाहे कॉर्पोरेट में हो, चाहे स्कूल में हो, एक हमेशा हमें डर रहता है कि यार हमारे जो ओरिजिनल documents है, चाहे वो marksheet हो, Driving licence हो, voter id card हो या फिर Aadhar card हो, इनको भाई हमेशा कैसे हम सेफ एंड सिक्योर रखें। बहुत बार ऐसा होता है हम अपने वॉलेट में अपना पैन कार्ड रखते हैं, अपना Aadhar card रखते हैं, Driving licence रखते हैं और कहीं ट्रैवल करते हुए वॉलेट ही खो जाता है तो हमारे सारे documents खो जाते हैं। तो क्या कोई ऐसा तरीका है कि हमें ये documents कैरी भी ना करने पड़े? क्या कोई ऐसा तरीका है कि इन सारे के सारे documents का बैकअप बन जाए, कोई टेंशन ना हो? एंड क्या किस तरह से मैं अपने सारे के सारे documents को कहीं भी एक्सेस कर सकता हूं? बहुत बार ऐसा होता है हम कहीं ट्रैवल करते हैं, हम अपना Driving licence घर पे भूल जाते हैं या कोई इंपॉर्टेंट marksheet है जो घर पे रह जाती है, तो क्या हमें then and there वो डॉक्यूमेंट वहां पे मिल सकता है? तो इस वीडियो में बहुत इंपॉर्टेंट आपके काम की चीज बताने वाला हूं, किस तरह से आप अपने इंपॉर्टेंट documents का बैकअप कर सकते हैं, उनका यूज कर सकते हैं यूजिंग Digilocker, जो एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का इनिशिएटिव है। So my name is Saurabh Kothari, let's start. तो सबसे पहले भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि ऐसी जितनी भी स्किल बेस्ड वीडियोस हैं, ऐसी जितनी भी value addition knowledge based videos हैं वो आपको मिलती रहे। एंड बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि कोई भी वीडियो आपके मिस ना हो। एंड साथ में हमारा इंस्टाग्राम चैनल है SkillBuzz ऑफिशियल, इसको आप फॉलो कर सकते हो फॉर ऑल द अपडेट। अब मैं आपसे बात करूं why do we need documents. आप देखो आपके लाइफ में कितने सारे documents होते हैं। आपकी टेंथ की marksheet, आपकी ट्वेल्थ की marksheet, उनके पासिंग सर्टिफिकेट्स, आपका Driving licence, आपका voter id card, आपका passport, आपका Aadhar card. बहुत बार ऐसा होता है हमारे पास इतने सारे documents होते हैं तो हम सारे documents हर जगह कैरी नहीं करते हैं। दूसरा, आपको इन documents की जरूरत हमेशा लाइफ टाइम पड़ती है, चाहे आपको आइडेंटिटी प्रूफ देना हो, आपको डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ देना है तो टेंथ की marksheet लगती है, आपको अगर किसी और जगह जाना है आपको Aadhar card देना है, तो आपको इन documents की हमेशा जरूरत होती है। और ओरिजिनल कॉपीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है आपके लिए संभाल के रखना, because जब भी आप फ्यूचर में कुछ और कोई और जगह रजिस्ट्रेशन करना चाहते हो तो आपको अपनी आईडी देनी पड़ती है, हर जगह आपको आईडी देनी पड़ती है। तो हम ऐसा क्या करें कि हमारे documents का बैकअप भी बन जाए और हर समय हमें इन documents को कैरी भी ना करना पड़े, ताकि खोने का जो रिस्क है वो कम से कम हो जाए। तो इसके लिए हमारे सामने एक इनिशिएटिव है जो गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया है, जिसका नाम है Digilocker. Digilocker का मतलब क्या हुआ? डिजिटल लॉकर। तो ये जो डिजिटल लॉकर है जिसको लॉन्च किया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अपने डिजिटल इंडिया इनिशिएटिव के अंदर, इसमें जाके आप अपना अकाउंट बना सकते हो एंड इन अकाउंट में आप अपने Aadhar card से वेरीफाई करते हो। अभी मैं आपको पूरा पोर्टल दिखाऊंगा कैसे काम करता है। उसमें आप सारे के सारे सर्टिफिकेट को स्कैन करके वहां पे आप अपलोड कर सकते हो। आपका Driving licence, आपका व्हीकल रजिस्ट्रेशन, आपके एकेडमिक marksheet, सारी की सारी डिजिटल फॉर्मेट में आपकी वहां पे आप एक्सेस कर सकते हो। आप वहां पे अपनी पीडीएफ अपलोड कर सकते हो, सारी की सारी स्कैन कॉपी अपलोड कर सकते हो। तो ये Digilocker का पर्पस है कि आपको हर जगह अपने documents कैरी ना करना पड़े। इसके साथ ही सिर्फ ये एक लॉकर नहीं है। अगर आप यहाँ पे नीचे देखोगे तो मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी ने जो है वो एक रूल निकाला हुआ है, एक अमेंडमेंट निकाला हुआ है डिजिटल लॉकर के रिलेटेड, जिसमें ये क्लियरली लिखा हुआ है कि 2017 के बाद से जो भी भाई आपके डॉक्यूमेंट्स Digilocker में अपलोडेड होते हैं, 2017 में नोटिफिकेशन आया था जिसके बाद से ये मैंडेटरी हो गया कि जो भी डिजिटल लॉकर से आप डॉक्यूमेंट शेयर करते हो वो एट पार है एज फिजिकल सर्टिफिकेट। तो कभी ऐसा हो वर्स्ट के सिनेरियो में कि आपका कोई ओरिजिनल डॉक्यूमेंट खो भी गया लेकिन आपने Digilocker पे उसका बैकअप बना रखा है तो आपका काम चल जाएगा। अगर आपको किसी आईडी के लिए देना है, कॉलेज एडमिशन के लिए देना है, क्योंकि गवर्नमेंट ने बोला है कि डिजिटल लॉकर पे जो डॉक्यूमेंट्स है वो एट पार माने जाएंगे एज फिजिकल सर्टिफिकेट। तो इसीलिए मेरी आपसे रिकमेंडेशन है कि आप अपने डॉक्यूमेंट जितने भी हैं, जो भी आपकी marksheet है, कॉलेज marksheet है, आपके Aadhar card, voter ID card, PAN card, सबको स्कैन कर लें और स्कैन करने के बाद अपने Digilocker में स्टोर कर लें ताकि आपको कोई भी टेंशन ना हो। तो ये Digilocker का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है। चलो एक बार इनकी वेबसाइट भी देखते हैं कैसे ये काम करती है। तो हम यहाँ पे digilocker.government.in की वेबसाइट पे आ चुके हैं। यहाँ पे आप सारे के सारे अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर सकते हो। बहुत सारी जगह आप डायरेक्ट Digilocker से अपने डॉक्यूमेंट शेयर भी कर सकते हो। तो अब आपको करना कैसे, अगर आपकी आईडी है तो आप साइन इन पे जाओगे, अगर आपकी आईडी नहीं है तो आप साइन अप पे जाओगे। तो जैसे आप साइन अप पे क्लिक करोगे आपको अपना Aadhar card डालना है, आधार नंबर डालना है ताकि आपकी ऑथेंटिसिटी हो सके। जैसे आप अपना आधार नंबर डालोगे आपके फोन में एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को डालने के बाद आपका डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा जिसमें आप सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर सकते हो। तो यहाँ पे आपके डॉक्यूमेंट्स अपलोड हो जाएंगे एंड उसके बाद आपकी सेफ्टी एंड सिक्योरिटी भी बनी रहेगी। एंड कभी ऐसा हो कि आप कहीं ट्रैवल कर रहे हो, आपके पास वो डॉक्यूमेंट नहीं है, तो आप अपने फोन में भी इसको एक्सेस कर सकते हो Digilocker को, एंड उस डॉक्यूमेंट की पीडीएफ आपके पास होगी, आपका स्कैन कॉपी होगी, आप डाउनलोड करके वहीं का वहीं प्रिंट निकाल सकते हो या फिर उसको शो कर सकते हो, डायरेक्टली उसको सेंड कर सकते हो एंड आपका काम बन जाएगा। तो मेरा सजेशन ये है कि जो भी आपकी marksheet, passing certificate, migration certificate और जितने भी इंपॉर्टेंट रेलिवेंट डॉक्यूमेंट्स है उनको एक दिन आपका लगेगा, अपनी कॉपी स्कैन कर लो ताकि फ्यूचर में कभी कोई भी आपको ट्रबल ना हो। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो भाई लाइक करना एंड थैंक्स मुझे बताना कि भाई आपको हेल्पफुल लग रहा है हमारा कंटेंट वीडियोस का कि नहीं, ताकि हम आपको और बेटर कंटेंट दे पाएं। और अगर किसी पर्टिकुलर टॉपिक पर वीडियो चाहते हो, नॉलेज चाहते हो, किसी स्किल्स के ऊपर आपको सीखना चाहते हो, तो नीचे मुझे कमेंट सेक्शन बताओ, मैं आपको वहां पे भेजता रहूंगा। Thank you so much, all the best and take care.